आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा computer ke right click में किसी भी software को कैसे add करते हैं। अभी यहाँ पर हमारा कोई सा भी software add नहीं है, तो इसे कैसे करेंगे चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आप विंडो के साथ आर बटन को प्रेस करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे regedit, R E G E D I T, regedit और ओके कर देंगे। यहाँ पर बहुत सारे फोल्डर हैं, हमें डायरेक्टरी वाला फोल्डर चुनना है। इसके लिए आप किसी भी एक फोल्डर पर क्लिक कीजिए और कीबोर्ड की सहायता से डी दबाइए और हम यहाँ पर डायरेक्टरी वाला फोल्डर सर्च करेंगे। हमारा डायरेक्टरी वाला फोल्डर मिल चुका है। आप डायरेक्टरी वाले फोल्डर के एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर बैकग्राउंड के एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर शेल के एरो पर क्लिक करेंगे। अब शेल पर right click करेंगे और न्यू में जाएंगे, की में जाएंगे। यहाँ पर न्यू की में हम जो भी software add करना चाहते हैं उसे लिखेंगे। यहाँ पर हम गूगल क्रोम add करेंगे, तो हम यहाँ पर गूगल क्रोम लिखेंगे और एंटर दबाएंगे। अब गूगल क्रोम पे right click करते हुए न्यू पर जाएंगे, की पर जाएंगे फिर से। अब यहाँ पर टाइप करेंगे command, C O double M A N D और एंटर दबाएंगे। अब कमांड पर क्लिक रहते हुए डिफॉल्ट पर डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम वैल्यू डाटा भरेंगे। इसके लिए आप गूगल क्रोम पर right click करिए, प्रॉपर्टीज में जाइए, यहाँ पर टारगेट में जो भी वैल्यू है उसे कॉपी करेंगे। यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कोमा को छोड़ते हुए पूरे को कॉपी कर लेंगे। आगे और पीछे दोनों डबल इन्वर्टेड कोमा को छोड़ दीजिए और right click करेंगे, कॉपी करेंगे, यहाँ पर आके पेस्ट कर देंगे और ओके कर देंगे। अब आप देख सकते हैं हमारे right click में गूगल क्रोम add हो चुका है। यहाँ पर क्लिक करके देख लीजिए, गूगल क्रोम खुल चुका है। अब इसे हटाना कैसे है? यदि आप इसे हटाना चाहते हैं तो गूगल क्रोम पर right click कीजिए और डिलीट कर दीजिए और येस कर दीजिए। और वैसे के वैसे करने के लिए इन पर एरो पर क्लिक कर दीजिए, ये हमारा वैसे के वैसे हो जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप बताइएगा। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।